Hello friends, Supriya's Rannaghor में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने आप लोग को दिखाऊंगी pineapple किस तरह से काटते हैं। आज इस बारिश के मौसम में pineapple खाने में बहुत अच्छा लगता है, काटना भी बहुत आसान। सबसे पहले ऊपर की जो पत्ता वाला भाग है इसको मैंने काट दूंगी और इसको काट के फेंकूंगी नहीं, इसको मैंने बिठा दूंगी दोबारा pineapple आने के लिए। अभी ये पीछे का जो भाग है ना इसको भी अच्छे से काट लेना है। और pineapple काटना बहुत आसान है और खाने में भी इस बारिश के मौसम में बहुत लाभदायक होता है। और अभी इसका जो साइड का भाग है मैंने सबसे पहले बीच से इस तरह से काट लूँगी। उसके बाद pineapple का साइड में जैसे आँख जैसा है, ये बहुत ही कांटा जैसा है, मुँह भी खुजलता है, इसलिए इसको अच्छे से बारीक से काटना चाहिए क्योंकि इसका जो दाना दाना है, चोक जैसा है ना, इसको अच्छे से काटना है। बीच से काट लेने के बाद अभी मैंने इसका भी जो बीच में इसका अंदर जो शीरा है इसको भी काटना है, इसलिए मैंने एक बार साइड से आपको काट के दिखाती हूँ। साइड से इतना मोटा करके आपको काटना है क्योंकि इसको, इसका जो चोक है ना, ये मुँह में जब हम लोग खाते ना pineapple तो खुजलता है, इसलिए अच्छे से मोटा करके मैंने इसको काट दिया। और काटने के बाद ये बीच में ये देखो कैसा चोक चोक है, इसको फेंक देना है। और अब चाहो तो उसको पतला करके काट के बाद जूस भी बना सकते हो। अभी pineapple का अंदर का जो सिरा भाग है ना इसको काटना है, इसलिए पहले मैंने पीछे का जो काटा भाग है इसको फेंक देती हूँ क्योंकि यही आपको बताई ना, ये चोक वाला भाग पूरा अच्छे से क्लीन करना है और अच्छे से क्लीन होने के बाद ही खाने में उतना अच्छा लगता है। ये सब क्लीन करने के बाद अभी अंदर से भी इसको काटना है। चलो पूरा काला वाला भाग को निकाल देती हूँ और बीच में से काट के ये अंदर का जो सिरा है इसको इस तरह से काट के फेंक देना है। ये बहुत मोटा रहता, हार्ड रहता है, ये इसको काट के मैं फेंक दूंगी, इसको नहीं रखूंगी। अभी इसको पीसेस कर लेते हैं और इसी तरह से बहुत अच्छे से आसानी से pineapple काट सकते हो। और बारिश के मौसम में अभी जो वायरल फीवर चलते ना, इसी टाइम pineapple खाना सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है, इसलिए अब इस मौसम का जो फ्रूट्स मिलता है अब सबको खाना चाहिए। इसी तरह से मैंने ये काला काला जो पार्ट है ना ये निकाल के फेंक देती हूँ इस तरह से। और कभी-कभी अभी बारिश के मौसम में वो pineapple बहुत मीठा होता है और मीठा pineapple खाने में उतना ही टेस्ट लगता है। इसी तरह से मेरा एक पार्ट काटना हो गया। अभी जो सेकेंड वाला पार्ट है इसको अलग प्रोसेस में काटूंगी। सबसे बीच से इसको काट लेती हूँ और बीच से काटने के बाद इसमें अंदर से जो अच्छा वाला पार्ट है मैं निकाल लेती हूँ, क्योंकि कभी-कभी बहुत अच्छा वाला पार्ट हम, हम लोग फेंक देते हैं, इसलिए अच्छे से काटने के बाद इसको भी बीच से काट लेती हूँ। ये थोड़ा अलग प्रोसेस से दिखा रही हूँ, पहले साइड का काट लेती हूँ बहुत अच्छे से, और साइड के काटने के बाद इसका जो सिरा है उसको भी काट लूँगी। और इसी तरह से pineapple काटना बहुत ही आसान है। आप लोग कहाँ से देख रहे हो मेरा ये pineapple काटने का प्रोसेस ये आपको अच्छा लगे तो फ्रेंड लोग के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना और लाइक कमेंट करने के लिए भूलना नहीं। और इसी तरह से पूरा pineapple को मैंने काट ली हूँ। एक एक जन एक एक स्टाइल में काटते हैं, मैं जिस तरह से काटती हूँ मैंने आप लोग को शेयर करा मेरी तरह। आप लोग को अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी मैंने इसका सीरा निकाल देती हूँ और ऐसे पीछे से काट के इसको निकाल लूँगी। थोड़ा छोटा छोटा पीस होता है, जैसे सभी फ्रूट्स का अलग अलग काटने का तरीका रहता है। मैंने पहली बार आप लोग को मैंगो काटने का आसान प्रोसेस दिखाई और ये थोड़ा हार्ड प्रोसेस है क्योंकि इसको काटना बहुत मुश्किल रहता और खाने में भी उतना टेस्ट रहता। बीज का सिरा कभी भी रखना नहीं, इसको फेंक देना। उसके बाद बीज से मैंने काट के एकदम डायरेक्ट इसको निकाल लेती, पीछे का भाग फेंक दूंगी। और आप चाहो तो पीछे का जो भाग जितना मैंने फेंक दिया उसको आप अच्छे से निकाल के उसका जूस भी मिक्सर ग्राइंडर में बना के पी सकते हो, वो भी अच्छा रहता है। इस तरह से यार हरा वाला जितना भी पार्ट है उसको फेंक देना है, कट्टा वाला भाग नहीं लेना है। और मेरा ये रेसिपी आप लोग ज़्यादातर आप लोग मेरा ये रेसिपी मैंने पहले बंगाली में बनाती थी, सबका रिक्वेस्ट है करके मैंने हिंदी में बता रही। आप लोग को कैसा लगा वो भी कमेंट करके बताना, अच्छा लगे तो फ्रेंड लोग के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना। इसी तरह मेरा पूरा pineapple काटने का प्रोसेस हो गया और मैंने आपको सामने से दिखाती कितने अच्छे से ये हो गया। छोटे बड़े सबको आप दोगे ना, सबको पसंद लाएंगे। और मीठा ना हो तो इसमें थोड़ा सा शक्कर भी डाल के दे सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है। इस मौसम में pineapple खाना सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और ये देखो मेरा हो गया। अभी इसको आप जूस बना के भी पी सकते हो, ऐसे नॉर्मल भी खा सकते हो। हम लोग तो ऐसे नॉर्मल खा लेते हैं, इसको जूस नहीं बनाते। सीजन का मौसम का फ्रूट्स थोड़ा अलग ही लगता है, अच्छा लगता है। चलो आज के लिए इतना ही। अच्छा रहना, खुश रहना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो आप लोग को दिखा देती pineapple के जो पत्ता है किस तरह से मैंने बिठा देती हूँ। और इसमें हर रोज़ थोड़ा थोड़ा पानी डाल के रख देना और अच्छे से अब दूसरे बार pineapple नीचे से आ जाएंगे, बहुत अच्छा लगता है। और आप लोग ये भी करना और फेंकना नहीं, इसका जो पत्ता है इसको फेंकना नहीं। आज के लिए इतना ही। चलो इसको देख लो कितना अच्छा लगता है। मैंने तो इस तरह से pineapple को उगाती हूँ। आप लोग को अच्छा लगे तो कमेंट करना और आप लोग भी ट्राई करना मेरे तरह। आज के लिए इतना ही, बाय।